हाय फ्रेंड्स, अगर आप हमारे वीडियो को सबसे पहले देखना चाहते हैं तो अभी हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाएं।
आरएसएस के बाद अब शिवसेना बोली, Modi नहीं, नितिन गडकरी को पीएम बनाओ, हम पूरा सपोर्ट करेंगे। Modi शाह की जोड़ी का बीजेपी पर एकतरफा कब्जा आरएसएस को जरा भी नहीं भाता। शायद यही वजह है कि पीएम Modi के काम के खिलाफ आए दिन उनकी ही पार्टी के नेता और संघ के नेता टिप्पणियां कर देते हैं। केंद्रीय सड़क परिवहन मंत्री नितिन गडकरी इस काम के लिए बहुत पहले से लगे हुए हैं। कभी वो कहते हैं कि Modi सरकार में नौकरियां नहीं हैं, कभी कहते हैं लोकसभा चुनाव के दौरान हमसे कहा गया था खूब झूठे वादे करो, जब जीतेंगे तब देखा जाएगा। माना जा रहा है कि आरएसएस गडकरी को पीएम Modi का विकल्प बनाना चाहती है, इसलिए उनके पक्ष में लॉबिंग जोरों से चल रही है। अब एनडीए गठबंधन का हिस्सा बनी शिवसेना ने साफ कह दिया है, अगर नितिन गडकरी प्रधानमंत्री बनते हैं तो शिवसेना उनका पूरा समर्थन करेगी। शिवसेना नेता संजय राउत के मुताबिक 2019 में होने जा रहे आम चुनाव के नतीजे त्रिशंकु होंगे और किसी पार्टी को बहुमत नहीं मिलेगा। राउत का कहना है, अगर ऐसा हुआ तो पीएम Modi नहीं बल्कि नितिन गडकरी पीएम पद के प्रबल दावेदार बनकर उभरेंगे और अगर ऐसा हुआ तो शिवसेना गडकरी का पूरा सपोर्ट करेगी। बीजेपी के साथ गठबंधन में होने के बावजूद शिवसेना लगातार पीएम Modi पर हमलावर रही है। राफेल मामले में शिवसेना प्रमुख उद्धव ठाकरे कह चुके हैं कि चौकीदार चोर है। राफेल पर कांग्रेस का समर्थन करते हुए पार्टी ने भी जेपीसी जांच की मांग की थी। बेरोजगारी पर शिवसेना प्रधानमंत्री को घेरती रहती है। राम मंदिर को लेकर वो पीएम Modi पर हमलावर रहती है। ऐसे में नितिन गडकरी को समर्थन का ऐलान करके उसने साफ इशारा दे दिया है कि 2019 के चुनाव में वो किस तरफ है। रेणुका चौधरी ने कहा, प्रियंका गांधी की राजनीति में एंट्री से बीजेपी परेशान। लोकसभा चुनाव से पहले कांग्रेस ने प्रियंका गांधी को सक्रिय तौर से राजनीति में उतारकर एक बड़ा धमाका कर दिया। प्रियंका गांधी को पार्टी का महासचिव बनाए जाने के साथ ही पूर्वी उत्तर प्रदेश की कमान भी सौंपी गई, जिसे कांग्रेस नेताओं से लेकर कार्यकर्ताओं तक में जबरदस्त उत्साह है। कांग्रेस का कहना है कि पार्टी के इस कदम से सत्तारूढ़ बीजेपी को कड़ी चुनौती मिलेगी। कांग्रेस नेता रेणुका चौधरी का कहना है कि प्रियंका गांधी के आने से बीजेपी परेशान हो गई है, उनकी टेंशन का अलार्म बजने लगा है। यह राहुल जी का एक शानदार कदम है। बीजेपी परेशान है, इस पर कोई आश्चर्य नहीं होना चाहिए। यह फैसला कुछ ऐसा है जो हमेशा के लिए अनुमानित है और मुझे लगता है कि हम सभी को चुनाव से पहले और ज़्यादा आश्चर्य का इंतजार करना चाहिए। वहीं प्रियंका की एंट्री को बीजेपी ने वंशवाद बताया।
बीजेपी के प्रवक्ता जीवीएल नरसिम्हा राव ने कहा, चुनाव से पहले कांग्रेस प्रियंका कार्ड चला रही है। यह पार्टी परिवारवाद से उबर नहीं पाई। हालांकि बीजेपी की ओर से कहा गया, प्रियंका का यूपी में कोई असर नहीं होगा। इस पर रेणुका चौधरी ने कहा कि कांग्रेस पर वंशवाद का आरोप लगाया जा रहा है। बीजेपी के नेता अपने गिरेबान में नहीं झांकते। प्रियंका के चुनाव लड़ने के सवाल पर रेणुका ने कहा कि चुनाव लड़ने का फैसला प्रियंका ही करेगी। ममता बनर्जी ने कहा, बीजेपी डरी हुई है, इसलिए सीबीआई के जरिए माया अखिलेश से लेकर अपने हर विरोधी को निशाना बना रही है। पश्चिम बंगाल के मुख्यमंत्री ममता बनर्जी ने विपक्षियों पर हो रही सरकारी एजेंसियों की धरपकड़ को लेकर मोदी सरकार पर करारा प्रहार किया। अपने आधिकारिक ट्विटर हैंडल से ममता बनर्जी ने ट्वीट किया, पूरब से लेकर पश्चिम तक, उत्तर से लेकर दक्षिण तक, अखिलेश यादव से लेकर मायावती जी तक कोई नहीं बचा। सब बीजेपी की राजनीतिक प्रतिशोध का शिकार हो रहे हैं। क्या बीजेपी डरी हुई है? क्या वो निराश है? देश में इन दिनों जबरदस्त विपक्षी एकता की बयार चल रही है। ममता बनर्जी का कहना है कि मोदी शाह की जोड़ी इस एकता से इस कदर डरी हुई है कि वो अपने हर विरोधी को सरकारी एजेंसियों का इस्तेमाल करके उलझाने की कोशिश कर रही है। पश्चिम बंगाल सीएम के ट्वीट को रीट्वीट करते हुए दिल्ली के सीएम और आम आदमी आम आदमी पार्टी के राष्ट्रीय संयोजक अरविंद केजरीवाल ने भी सीएम ममता के ट्वीट को रीट्वीट करते हुए लिखा, मोदी जी जांच एजेंसियों के जरिए सियासी लड़ाई लड़ रहे हैं। यूपी में मायावती और अखिलेश यादव, बंगाल में ममता बनर्जी और दिल्ली में आपसे। मोदी शाह की जोड़ी कोई राजनीतिक विरोधी नहीं चाहती है। तेजस्वी यादव ने कहा, सीबीआई अब बीबीआई बन चुकी है, सिर्फ भाजपा विरोधियों को निशाना बनाती है। पश्चिम बंगाल के मुख्यमंत्री ममता बनर्जी ने विपक्षियों पर हो रही सरकारी एजेंसियों की धरपकड़ को लेकर मोदी सरकार पर करारा प्रहार किया। अपने आधिकारिक ट्विटर हैंडल से ममता बनर्जी ने ट्वीट किया, पूरब से लेकर पश्चिम तक, उत्तर से लेकर दक्षिण तक, अखिलेश यादव से लेकर मायावती जी तक कोई नहीं बचा। सब बीजेपी की राजनीतिक प्रतिशोध का शिकार हो रहे हैं। क्या बीजेपी डरी हुई है? क्या वो निराश है? देश में इन दिनों जबरदस्त विपक्षी एकता की बयार चल रही है। ममता बनर्जी का कहना है कि मोदी शाह की जोड़ी इस एकता से इस कदर डरी हुई है कि वो अपने हर विरोधी को सरकारी एजेंसियों का इस्तेमाल करके उलझाने की कोशिश कर रही है। ममता बनर्जी के ट्वीट को रीट्वीट करते हुए बिहार के पूर्व deputy CM Tejashwi Yadav CBI को बीबीआई यानी बीजेपी ब्यूरो ऑफ इन्वेस्टिगेशन बता रहे हैं। तेजस्वी यादव ट्विटर पर लिखते हैं कि सीबीआई बीबीआई बन चुकी है। जो भी बीजेपी से हाथ मिलाता है उसे क्लीन चिट देकर राजा हरिश्चंद्र की तरह सच्चा बता दिया जाता है और जो भी बीजेपी की आलोचना करता है उसे इन एजेंसियों द्वारा फंसाने की कोशिश की जाती है। मेरे पापा यानी कि लालू प्रसाद यादव को भी इसलिए फंसाया गया क्योंकि वो हमेशा आरएसएस और केंद्र की बीजेपी सरकार के आलोचक रहे हैं। तेजस्वी के बाद दिल्ली के सीएम अरविंद केजरीवाल ने भी सीएम ममता के ट्वीट को रीट्वीट करते हुए लिखा, मोदी जी जांच एजेंसियों के जरिए सियासी लड़ाई लड़ रहे हैं। यूपी में मायावती और अखिलेश यादव, बंगाल में ममता बनर्जी और दिल्ली में आपसे।
Modi शाह की जोड़ी कोई राजनीतिक विरोधी नहीं चाहती है। कांग्रेस का आरोप, Modi ने 26 जनवरी के परेड से मध्य प्रदेश, राजस्थान, छत्तीसगढ़ की झांकी को किया बाहर, हार का बदला ले रही बीजेपी। सियासी दुश्मनी की इससे बदतर और बेकार मिसाल और नहीं हो सकती। मध्य प्रदेश में चुनाव हारने से बौखलाई बीजेपी सरकार ने 26 जनवरी को गणतंत्र दिवस परेड में मध्य प्रदेश की झांकी को शामिल करने से मना कर दिया। 26 जनवरी के दिन देश की राजधानी दिल्ली के राजपथ पर विभिन्न कार्यक्रम होते हैं। इसमें हर राज्य की खासियत बताती झांकियां और उस राज्य की सांस्कृतिक धरोहर को सजोए झांकियों की प्रदर्शनी की जाती है। ऐसे में मध्य प्रदेश की झांकी को परमिशन न देना तानाशाही का सबसे निम्न स्तर है। मध्य प्रदेश की कांग्रेस सरकार महात्मा गांधी की 150वीं जयंती की थीम पर झांकी निकालना चाहती थी, लेकिन रक्षा मंत्रालय ने झांकी की डिजाइन को नामंजूर करते हुए झांकी को मना कर दिया। कांग्रेस का आरोप है कि केंद्र की बीजेपी सरकार ने न सिर्फ मध्य प्रदेश की झांकी को रोका, बल्कि जहां-जहां कांग्रेस ने हालिया विधानसभा चुनाव जीते हैं, वहां की झांकियों को भी रोका है। यानी मध्य प्रदेश की झांकी के साथ राजस्थान और छत्तीसगढ़ की झांकी की प्रदर्शनी को भी रोक दिया गया है। मध्य प्रदेश कांग्रेस के आधिकारिक ट्विटर हैंडल से ट्वीट किया गया है कि हार का बदला प्रदेश के गौरव से। गणतंत्र दिवस परेड में शामिल झांकी राज्यों का गौरव और जनता का मान, सम्मान और अभिमान होती है। Modi ने मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़ और राजस्थान की झांकी को बाहर कर प्रदेश के शीश को रौंदने, कुचलने और अपमानित करने का घृणित और कुत्सित कार्य किया है। जनता माफ नहीं करेगी। इसी तरह का दूसरा ट्वीट किया गया कि Modi ने लिया तीन राज्यों से बदला। राजपथ के गणतंत्र दिवस परेड से मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़ और राजस्थान की झांकी को बाहर किया। Modi जी चुनाव हार का बदला राज्यों की असीमता और स्वाभिमान से। ये भाजपा और Modi का सबसे निम्न स्तरीय बदला है, घोर निंदनीय।
Mind The News रूम की report. Thank you for watching our video. अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आई हो तो इसे लाइक ज़रूर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।